डियर फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएँगे कि आप अपने garden में नेचुरल shower किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कि नेचर के साथ मैच खाता हुआ नज़र आएगा। आप सबसे पहले एक अंडरग्राउंड पाइप अपने garden में बिछा सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, वहीं से एक्सटेंशन लेकर ऊपर की तरफ कुछ ढाई या तीन मीटर जितनी हाइट आप लेना चाहते हैं उतना, उतनी हाइट पर एक shower इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें हमने कैसे किया है, हमने पहले सी पी वी सी की पाइप यूज़ की है, जो कि नॉर्मल घर में प्लम्बिंग में यूज़ होती है, जबकि हमारा वाल्व है जो ये ब्रास का है। इसके बाद ये पाइप ऊपर चली गई है और ऊपर में क्या है, एक नेचुरल लुक देने के लिए, ताकि जो कॉपर का कलर है ये मैच करता है सॉइल के कलर से भी, एक ये नेचुरल कलर, कलर की लुक देता है, नेचुरल लुक देता है। इस वजह से हमने सी पी वी सी पाइप के ऊपर यहाँ कॉपर का पाइप लगाकर और इसके आगे हमने shower फिट कर दिया है। तो इसको और भी ज़्यादा नेचुरल लुक देने के लिए हमने इसको दोनों तरफ से बैम्बू के बीच में ढक दिया है। दोनों तरफ से हमने बैम्बू का यूज़ किया है, जिससे ये shower ढका गया है। और एक बार मैं आपको चलाकर भी दिखाऊंगा ये shower, आप देखिएगा ये कितना अच्छा लगता है। ऐसे हमने ऑन कर दिया है और ये देखिए ये shower चल रहा है। ये इस तरह से garden में हमने ये shower इंस्टॉल किया है। और अभी इसको और भी ज़्यादा नेचुरल बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर कोई क्लाइंबर यूज़ कर लेंगे। क्लाइंबर मीन्स जो प्लांट्स जो क्लाइंब करते हैं, जो इसके साथ एक बेल नुमा बेल होगी जो क्लाइंब करते हुए ऊपर चली जाएगी। ये आप देख सकते हैं दीवार पर ये क्लाइंबर्स लगे हुए हैं। यही बेल, इसी बेल का हम इस्तेमाल इस shower को ढकने के लिए करेंगे। बस इसमें सिर्फ आपको जब ये पूरी तरह से क्लाइंबर इसके ऊपर चढ़ जाएगा या ये बेल इसके ऊपर चढ़ जाएगी तो आपको सिर्फ shower का फेस ही नज़र आएगा, या हम सिर्फ वाल, वाल्व जहां हमारा रहेगा वहां पर थोड़ी सी क्लाइंबर की कटिंग कर देंगे। तो और इसके नीचे भी आप एक काम कर सकते हैं, अभी हमने भी यहाँ पर कुछ चेंजेस करने हैं। इसके नीचे हम एक चारों तरफ ईंटों की बाउंड्री कर देंगे और बीच में हम पेबल्स रख देंगे। जो रिवर के पेबल्स आते हैं, जो वाइट कलर के या सीमेंट कलर के पेबल्स रहते हैं, वो हम यहाँ पर रख देंगे, ताकि जो पानी होगा, जो अगर कोई यहाँ shower लेगा तो वो पानी उसी पेबल्स के थ्रू नीचे सॉइल में ड्रेन हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, आशा करते हैं हमारा ये shower के ऊपर बनाया गया वीडियो, जो shower आप अपने garden में नेचुरल shower इंस्टॉल कर सकते हैं, उसके ऊपर बनाया गया ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो हमारे नेक्स्ट वीडियो तक के लिए गुड बाय, thank you.